तो गाईज आज हम इंडियान बाइक से राइविंग जिडिटी गेम के कुछ अमेजिंग मिट को कन्फर्म या बस्ट करेंगे तो हमारा पहला मिट ये कि अगर हम एक के उपर एक तीन का स्पॉन करेंगे तो और उसके अंदर बेटेंगे तो फिर देखो मैजिक तो गाईज अभी में आउपर आ चुका हूँ तो चलो फिर अपन जली से एक के उपर एक का लोड कर लेते हैं तो अभी में ने एक के उपर एक का लोड कर लिये तो चलो फिर अपन तीसने नंबर की उपर उपर कार में बेट चुका हूँ मैं तो चलिए देखते हैं कौन सा मैजिक होने वाला है यार यहाँ पे मेरी गाड़ी अटक चुकी है यह क्यों सा मैजिक है रुको जरा सबर गोरो एक बार यार भार निकल के दुबारा अंदर जाता हूं मैं लेकिन एक सेकिंड यार ये क्या सीन हो गया अब यार ये मैं घर के अंदर बेटके गाड़ी चला रहा हूं यार ऐसा किसे हो सकता है तो देखो यार चल भी रहा हूं और गाड़ी भी चला रहा हूं यार ऐसा किसे पोसिबल है तो गैस यार गेम इत्तों बिल्कुल ही कंफरम है तो हमारा आगला मित है कि अगर आप कार दिवार से लगा कर बिल्डिंग के अंदर जाएंगे तो पुलिस आपका कुछ नहीं करेगी तो इसको करने के लिए मुझे चाहिए एक अच्छी सी कार और एक गोली और एक बंदा जिसको मुझे मार कर पुलिस बुलाना है तो गाइस यार इसके तो हेट शोट मार दिया है तो चलो फिर जली से कार उटा के जली से चलते है बिल्डिंग के पास तो चलो फिर जली से चलते है और किस बिल्डिंग में जाओ अंदर लगता है यार यही वाली सही रहेगी तो हमें बिल्कुल ऐसे दिवार से चिपका के इसको करी करनी है और जली से उतरते इसके अंदर पोज गये क्या तो गाइस बिल्डिंग के अंदर तो पोज गये लेकिन पुलिस की आवाज तो अभी तक नहीं है यार तो चलो पुलिस का थोड़ा इंतिजार करते है तो पुलिस की कार तो आ चुकी है और यार इसको पता है कि मैं बिल्डिंग के अंदर हूँ तभी इस नहीं आपे ठकी है कार तो यार ये आ तो गया लेकिन ये मुझे मार नहीं सकता क्या ये मुझे देख पारा है तो ये मुझे देख तो पारा है लेकिन ये मुझे मार नहीं सकता और ये देखो दूसरी पुलिस कार भी आ गई तो ये देखो यार मैस के बिल्कुल सामने खड़ो लेकिन ये मेरे कुछ भी नहीं कर सकता तो अभी मैं बिल्डिंग के बाहर निकल चुका हूँ लेकिन फिर भी यह लोग मुझे नहीं मार रहे तो ये मित बिल्कुल कन्फाम है तो हमारा आगला मित एक के अगर हम होर्स को ट्रेन से ठोक देंगे तो होर्स को कुछ नहीं होगा तो guys अभी मेंने horse को बिलकुल train की पटरी के सामने खड़ा कर दिया है तो अभी बुलाते है train को और ये देखो train आ रही है तो ये देखो guys train full speed में आ रही है और ये देखो horse को ले जा रही है train यार अभी मुझे जली से आगे जाके देखना होगा क्या हो रहा है horse का तो guys अभी में train से बिल्कुल आगे निकल चुका हूँ और ये देखो horse अभी भी जिन्दा है यार ironman की power आगे लगता है horse में तो guys यार ये मित हुआ confirm तो guys हमारा अगला मित ये है कि अगर हम घर की window में sticky bomb लगाए तो sticky bomb बहुत लंबा हो जाएगा तो guys अभी में घर के अंदर आ चुका हूँ तो चलो फिर जलने से sticky bomb फेकते हैं दिवार पे तो guys यार ये देखो ये तो लंबा नहीं हो रहा है बलकि ये तो मोटा हो रहा है यार तो I think यार इस्टिकी bomb के यहाँ पे तो कुछ नहीं हो रहा है चलो यार बाहर चल के देखते हैं हाँ तो guys अब देखो यार ये तोड़े लंबे हो रहे हैं यार यहाँ पे देखो अलग अलग जगे पे लंबे होते जा रहे हैं तो चलो गाइस यहां पर लाग के देखते हो बाई साब यहां पर देखो कितना बड़ा इस्टिकी बॉम और गाइस यहां जितने ज़्यादा लगाएंगे न उतना ही लंबूत हो जाएगा यहां पर आप भी ट्राय करना कितना बड़ा हो गया तो यार मैंने कभी सोच नहीं तो यार इस्टिकी बॉम चलो यार अब इसको फोर्ड के देखते हैं वान ट्यू थ्री तो गाइस यह मित बिल्कुल कनफाम है तो गाइस हमारा अगला मीत है यह हैं अगर हम ट्रेन को पटरी से उतारके फोन से चलाएंगे तो ट्रेन उड़ने लग जाएगा और एक नया ट्रेन हाजाएगा तो गाईज अमने ट्रेन को पटरी से उतारने के लिए बहुत सारे इस्ठिकी बोम इसके आगे लगाने होंगे तो चलो गाईज जल्ली जल्ली लगा लेते हैं तो यह देखो गाई मैंने इसके सामने कितने सारे इश्चिकी में लगा दिये तो चलो फिर अपाई इसको जल्दी से फोड़ देते हैं वान ट्यू थ्री हाँ तो काईस यार यह देखो कितना बड़ा धमाका हुआ है यार यहाँ पे और यार यह देखो ट्रेन भी अलग-अलग हो रही है दिरे दिरे और यह देखो अलग हो चुकी है और यार देखो आस्मान में ओड़ा यह ट्रेन के डब भे आरे सा किसे हो सकता है तो गाइस ट्रेन तो आशमान में वड़के जने कहाँ चली गए लेकिन यहां पर तो अभी तक ट्रेन नहीं आई दूसरी है है तो चलो दूसरी ट्रेन का इंतिजार करते हैं तो गाईस अभी एक अगंटा हो चुका है तो चोब यार अभी तक ट्रेन के सेintend नहीं आई तो गाईस यर 2 साल से कड़ाँ यार अबी तक ट्रेन नहीं आई देखो यूरे तो गाईस मुझे लगता है ट्रेन नहीं आने वाली तो गाईस यह मित होता है हमारा बस्टेड तो हमारा अगला मित यह कि अगर हम किसी भी जगे बहुत सारे स्टिकी बॉम लगाते हैं तो गाईज इसको करने के लिए मुझे सबसे पेले जमीन के उपर बहुत सारे श्टिकी बॉम लगाने होंगे जिसा कि मैं आप लगा रहा हूं और गाईज हमें इसमें इंजिनीटी हेल्थ का चीट कोड भी लगाना पड़ेगा और गाईज इसके लिए आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब भी करना पड़ेगा तो चल जिसे कर दो तो गाईज अभी मैंने आप इंजिनीटी हेल्थ का चीट कोड भी लगा लिया है तो अभी हमें बिलकुल इस्टिकी बोब के बीच में खड़े होकर सूपर जंप का चीट कोड लगा लेना है जैसा कि मैंने या पर लगा लिया है तो गाईज यार अभी मैं हवा में ऊड़ चुका हूँ और आप जली से अपन नीचे गिर गया और यार यार ये एक देखो आप लोग यार इस्टिकी बोब मेरे पर चिपक गया है तो गाईज यार ये देखो मैं तो इस्टिकी मेन बन गया मेरे आजू बाजू में इस्टिकी बोब चिपक चुके है तो चलो गाईज यार अभी अपन कार के अंदर बेट के देखते क्या हमारी कार फ्लाइंग कार बन जाएगी यार जब आरे कार के क्या सीन हो रहे आर देखो ओल्टी ओल्टी और गोरी है यार गोल गोल घ्र फ्लाइंग कार नबस तो तो चलिए आर अपन बुगाटी में करके देखते में देखते मत एक पुलिस के द कर दी है अगर मुझे लगता यार इसे फुलाइंग कर करें तो गाइस यह मीट होता है हमारा कंफर्म तो गाइस हमारा अगला मेट यह कि अगरा मून गेवटी एक्टिवेट करके पुलिस के उतरने से पहले हम पुलिस की गाड़ी में बेटेंगे तो फिर देको मैजिक तो गईस पुलिस भूनाने के लिए मुझे इसको मार ना सब्सक्राइब कर देना और अगर आपको इस गेम के मिट बता हो तो मुझे कॉमेंट करके बताओ जल्दी